ज़्यादा खबरों के लिए सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं देश में गाय के वद को रोकने के लिए हमेशा से आवाजे उठती आई हैं गौ रक्षा के नाम पर गुंडा गर्दी ना बरदास करने की हर राजी कसम खाती है लेकिन सायद सम में योगी जैसा सामर्थ नहीं है देश के सबसे बड़े राज यानी की उत्तर प्रदेश के मुख्य मंतरी योगी अधितिनाथ की कैबनेट ने आज उत्तर प्रदेश में गौवन्स की रक्षा करने और गौवत को रोकने के लिए गौवत निवारन संसोधन अध्यादेश 2020 पर मुहर लगा दी है अब से अगर कोई भी व्यक्ति गाय के अंगों को काट कर इधर उधर करता है तो उसको एक से साथ साल की जेल हो सकती है और एक लाख से तीन लाख रुपे तक का जुर्माना भी हो सकता है अगर कोई व्यक्ति गौवत करने वाला है तो उसको तीन साल से दस साल की जेल हो सकती है और पांच लाख रुपे तक का जुर्माना लगाया जा सकता है जाहिर है कि एक मट से आया हुआ योगी गाए के बारे में कितना सोचता है और गौवत को रोकने के लिए एक नया अध्यादेश ले आया है इससे पहले जब उत्तर प्रदेश में दंगे भड़के C.A. को लेकर तब भी योगी सरकार की कैबिनेट ने ऐसा ही एक संसोधन करके आध्यादेश लेकर आई जो कि उन लोगों से वसूली का था जाहिर है कि योगी सरकार कोरोना पर तो कहीं न कहीं सबसे बड़े देश के प्रदेश में सक्षम है साथी साथ अगर डिसीजन लेने की बात करें तो योगी से बहतर कोई भी मुख्यमंत्रे अभी तक सामने नहीं आया